हेलो स्टूडेंट्स, जैसे नेक्स्ट वीक से आपके एग्ज़ाम्स स्टार्ट हैं तो उम्मीद है आपने अच्छे से पढ़ाई करी होगी। जो चैप्टर्स आपको सिलेबस में दिए हैं उन चैप्टर्स को आपने अच्छे से पढ़ा होगा, अच्छे से आपने सारे क्वेश्चन आंसर्स, बुक एक्सरसाइज जो है वो याद करी होगी, समझी होगी। इस वीडियो में मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स प्रैक्टिस के लिए दे रही हूँ, जिनको, जिनके आंसर्स आपको खुद ढूंढने हैं, जो आपकी प्रैक्टिस के लिए बहुत अच्छे हैं। इससे आप चैप्टर्स को और अच्छे ढंग से जो है वो रिवाइज कर पाओगे। तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, who was the founder of the Mughal empire? Mughal empire के फाउंडर कौन, कौन थे, उनके नाम, उसका नाम आपको लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, why Daulat Khan Lodi invited Babur and when? Daulat Khan Lodi जो है वो बाबर को क्यों इनवाइट करता है और कब? हम, आप ध्यान रखिए कब, वो डेट आपको ज़रूर मेंशन करनी है कि दौलत खान लोदी जो है बाबर को क्यों और कब इनवाइट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how did Babur encourage his soldiers to fight again? जैसे जब मैं आपको चैप्टर पढ़ा रही थी तो मैंने आपको ये बात समझाई थी कि जो बाबर के जो सोल्जर्स थे वो, अ, एक वक्त पे आके गिव अप कर देते हैं लड़ने से, लेकिन बाबर इतना अच्छा मिलिट्री मैन होता है कि वो दोबारा से उनको एनकरेज करता है लड़ने के लिए। तो कैसे करता है वो आपको मिल जाएगा अगर आप ध्यान से चैप्टर को पढ़ेंगे। शुरू के ही कुछ, अ, कुछ हिस्सों में आपको मिल जाएगा कि बाबर किस तरीके से अपने सोल्जर्स को दोबारा से एनकरेज करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, second battle of Panipat was fought between which two warriors? उन दो वॉरियर्स के नाम, उन दो योद्धाओं के नाम आपको लिखने हैं जिनके बीच में सेकंड बैटल ऑफ पानीपत हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, at what age did Akbar sit on the throne? कि कौन सी एज में अकबर जो है वो गद्दी पर बैठे थे, जब वो गद्दी पर बैठे तो उनकी उम्र क्या थी, वो एज आपको लिखनी है। चैप्टर के शुरू में ही बहुत इजीली आपको अवेलेबल है, और अगर आपने जो चैप्टर ध्यान से समझा हो या क्वेश्चन आंसर्स या बुक वर्क ध्यान से कर लिया हो, उनको ढूंढने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उनको आसानी से इसका आंसर पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which famous battle Rana Pratap Singh was defeated? Rana Pratap Singh जो थे वो कौन से बैटल में हारे गए थे, उस फेमस बैटल का जो है आपको नाम लिखना है। What was सुलह कुल? सुलह कुल क्या था? सुलह कुल की आपको डेफिनेशन लिखनी है जो आपको दी गई होगी, बुक के अंदर दी हुई है चैप्टर के अंदर। तो सुलह कुल की जो डेफिनेशन है कि सुलह कुल एक्चुअल में क्या है, उस वर्ड का पूरा मीनिंग दिया गया है सुलह कुल का, वो आपको इसके अंदर लिखना है।
नेक्स्ट है who was the only Hindu courtier of Akbar who adopted Deen Ilahi. उस इकलौते हिंदू दरबारी का नाम लिखना है अकबर के दरबार में जिसने दीन इलाही को एक्सेप्ट किया था। वन वर्ड है, बहुत इजीली आपको बुक के अंदर मिल जाएगा, दीन इलाही वाले टॉपिक के अंदर है ये। Mention one directive principle with reference to health. Health से रिलेटेड कोई एक डायरेक्टिव प्रिंसिपल आपको लिखना है। यहाँ आपको स्पेसिफाई किया जा रहा है हेल्थ, तो आप ये चीज़ ध्यान रखें एग्जाम में भी। अगर आपसे खाली डायरेक्टिव प्रिंसिपल पूछा जा रहा है कि कोई भी डायरेक्टिव प्रिंसिपल लिख दो तो, तो आप कोई भी लिख सकते हो। लेकिन अगर आपसे स्पेशली कोई चीज़ के बारे में पूछा जा रहा है, किसी को स्पेसिफाई करके पूछा जा रहा है, जैसे यहाँ पे मैंने हेल्थ से स्पेसिफाई करके पूछा है, तो इसका मतलब है आपको हेल्थ से रिलेटेड ही लिखना है। अगर वो हेल्थ से रिलेटेड नहीं होगा तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखें एग्ज़ाम में भी कि जो चीज़ आपसे पूछी जा रही है स्पेसिफाई करके, उसको ध्यान में रख के आपको आंसर लिखना है। अगर आपको कोई चीज़ नहीं स्पेशली पूछी गई स्पेसिफाई करके, तो आप कोई भी पॉइंट लिख सकते हो। नेक्स्ट है explain the meaning of the term sovereign. Sovereign का मतलब आपको लिखना है, सोवेरियन का मतलब क्या होता है। तो ये आपके एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स थे, प्रैक्टिस के लिए मैंने आपको दिए हैं। I hope आप ये अच्छे से करेंगे, जो चैप्टर है वो भी अच्छे से करेंगे आप, एग्ज़ाम में आप अच्छा परफॉर्म करेंगे। All the best for your exams.